उर्दू के चाहने वालों को अब्दुल्रोव सिद्धीखी का आदाब Welcome to our podcast मैं शायर तो नहीं शरीख कैफी बहुत अच्छे शायर हैं उनकी पैदाईश 2 नवंबर 1961 में बरेली उत्तरप्रदेश में हुई उनके वालिद कैफी विजदानी भी शायर थे शारिख साहब काफी बरसों से मियारी शायरी कर रहे हैं सीधे सादे लबो लहजे के शायर हैं कैफी साहब के सहल लवजों के शेरों में भी बड़ी गहराई और जिन्दगी की सचाई नजर आती है एक गजल शुरू कर रहा हूं तवच्छ चाहूंगा एक दिन खुद को अपने पास बिठाया हमने एक दिन खुद को अपने पास बिठाया हमने पहले यार बनाया फिर समझाया हमने खुद भी आखिरकार उन्ही वादों से बहले जिन से सारी दुनिया को बहलाया हमने भीड ने युही रहबर मान लिया है वरना अपने अलावा किसको घर पहुचाया हमने मौत ने सारी रात हमारी नपस्ठ टोली ऐसा मरने का माहौल बनाया हमने घर से निकले चौक गए फिर पार्क में बैठे तनहाई को जगा जगा बिखराया हमने इन लमहों में किसकी शिरकत कैसी शिरकत उसे बुला कर अपना काम बढ़ाया हमने दुनिया के कच्चे रंगों का रोना रोया दुनिया के कच्चे रंगों का रोना रोया फिर दुनिया पर अपना रंग जमाया हमने जब शरीक पहचान गए मन्जिल की हकीकत फिर रस्ते को रस्ते भर उलजाया हमने एक दिन खुद को अपने पास बिठाया हमने पहले यार बनाया फिर समझाया हमने एक बेहतरीन गज़त छे रंगों मेरी तरफ मुतवच्चे हो जाएं आइने का साथ प्यारा था कभी एक चहरे पर गुजारा था कभी आज सब कहते हैं जिसको ना खुदा हमने उसको पार उतारा था कभी ये मेरे घर की फजा को क्या हुआ कब यहां मेरा तुमारा था कभी कैसे तुकडों में उसे करलू खुबूल कैसे तुकडों में उसे करलू खुबूल जो मेरा सारे का सारा था कभी आज कितने घम है रोने के लिए आज कितने घम है रोने के लिए इक तेरा दुख था सहारा था कभी जुस तुझू इतनी भी बे मानी न थी जुस तुझू इतनी भी बे मानी न थी मन्जिलों ने भी पुकारा था कभी ये नए गुम्रा क्या जाने मुझे मैं सफर का इस तियारा था कभी इश्क के खिस्से न छेडो दोस्तो मैं इसी मैदान में हारा था कभी मैं इसी मैदान में हारा था कभी गजल खाब वैसे तो एक इनायत है आँख खुल जाए तो मुसीबत है जिस्म आया किसी के हिस्से में जिस्म आया किसी के हिस्से में दिल किसी और की अमानत है जान देने का वक्त आही गया जान देने का वक्त आही गया इस तमाशे के बाद फुरसत है उम्र भर जिसके मश्वरों पे चले उम्र भर जिसके मश्वरों पे चले वो परेशान है तो हैरत है अब सवरने का वक्त उसको नहीं जब हमें देखने की फुरसत है उस पे उतने ही रंग खुलते है उस पे उतने ही रंग खुलते है जिसकी आँखों में जितनी हैरत है उम्मीद कर रहा हूँ के आपको शरीक कैफी साब की शायरी पसंद आ रही होगी मेरे साथ जोड़े रही है और बहुत अच्छी घजले सुनाओंगा इंतिहा तक बात ले जाता हूँ में इंतिहा तक बात ले जाता हूँ में अब उसे ऐसे ही समझाता हूँ में कुछ हवा कुछ धिल धड़कने की सदा शोर में कुछ सुन नहीं पाता हूँ में बिन कहें आउंगा जब भी आउंगा मुंतजिर आखों से खबराता हूँ में याद आती है तेरी संजीदगी और फिर हस्ता चला जाता हूँ में फासला रख के भी क्या हासिल हुआ आज भी उसका ही कहलाता हूँ में चुप रहा हूँ आईने की आँख से थोड़ा थोड़ा रोज धुंदलाता हूँ में गजल था मैं हासिल करके तुझको अब शर्मिंदा सा हूँ था एक वक्त की सचमुच तेरे खाबिल था मैं किस एहसास से जुर्म की सब करते हैं तुखो एक किरदार किया था जिसमें खातिल था मैं कौन था वो जिसने ये हाल किया है मेरा किसको इतनी आसानी से हासिल था मैं सारी तवज्जो दुश्मन पर मरकूज थी मेरी अपनी तरफ से तो बिलकुल ही गाफिल था मैं जिन पर मैं थोड़ा सा भी आसान हुआ हूँ वही बता सकते हैं कितना मुश्किल था मैं नीद नहीं आती थी साज़िश के धड़के में फाते होकर भी किस दरजा बुश्दिल था मैं घर में खुद को खैतो मैंने आज किया है घर में खुद को खैद तो मैंने आज किया है तब भी तनहा था जब महफिल महफिल था मैं तब भी तनहा था जब महफिल महफिल था मैं आज की एपिसोड की आखरी घजल जो कहता है की दरिया देखाया गलत मौसब में सहरा देखाया डगर और मनजिलें तो एक सी थी वो फिर मुझ से जुदा क्या देखाया हर इक मंजर के पसे मनजर थे इतने बहुत कुछ बे इरादा देखाया हर एक मन्जर के पसे मन्जर थे इतने बहुत कुछ बे इरादा देखाया रुका महफिल में इतनी देर तक में उजालों का भुडापा देखाया तसली अब हुई कुछ दिल को मेरे तेरी गलियों को सुना देखाया बहुत गदला था पानी उस नदी का मगर मैं अपना चहरा देखाया मैं इस हैरत में शामिल हूँ तो कैसे मैं इस हैरत में शामिल हूँ तो कैसे नजाने वो कहां क्या देखाया वो मंजर दाई मी इतना हसी था कि मैं ही कुछ जियादा देखाया कि मैं ही कुछ जियादा देखाया थैंक्स पूर लिसनिंग अब्दुल रोग सिर्दी की इजासत चाहता है स्टे सेव लव यू आल